हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं दोस्तों यहाँ पे वीएलई registration एक बार फिर से शुरू हो चुका है। दोस्तों यदि आप सीएससी संचालक बनना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। दोस्तों यदि आप लोग भी सीएससी सेंटर ओपन करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सहज की तरफ से यानी कि सहज कॉरपोरेशन की तरफ से दोस्तों यहाँ पे नए वीएलई को registration किया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे साइट ओपन हो चुकी है। दोस्तों मैं आपको सेंटर फॉर ई गवर्नेंस की तरफ से जो भी सुविधाएं मिलने वाली दोस्तों इसके बारे में आपको पूरा डिटेल में जानकारी दूंगा। दोस्तों आप वीडियो में बिल्कुल बने रहिए, बिना स्किप किए आप पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा। चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं retail dot Sahaj dot co वाली वेबसाइट पर आ जाना है। दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे, वहां से आप डायरेक्टली वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। दोस्तों सहज की वेबसाइट पर हम लोग आ गए। दोस्तों इसका जो डैशबोर्ड है कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी सर्विसेज देखने को मिल जाती है। दोस्तों यदि आपको यहाँ पे registration करना है तो दोस्तों आपको कुछ नियम और शर्तों का पालन करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पे किस प्रकार का डॉक्यूमेंट लगने वाला है मैं आपको सबसे पहले उसके बारे में अवेयर कराऊंगा। दोस्तों आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एंटिटी टाइप, यहाँ पे इंडिविजुअल और बिजनेस दोनों का दोनों कैटेगरी देखने को मिल जाता है दोस्तों। और इसके बाद आप यहाँ राइट साइड में देख सकते हैं for list document required complete registration. दोस्तों अब मैं आपको बताऊँगा कि यहाँ पर किस प्रकार का डॉक्यूमेंट अपलोड किया जाएगा और यहाँ पर क्या-क्या मांगा जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्लिक here का एक बटन देखने को मिल जाता है, आपको इजीली इसी बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। दोस्तों इस पेज पे आ जाने के बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट की गाइडलाइन ओपन होकर आ जाती है। दोस्तों यहाँ पर प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी यानी कि पीओआई में दोस्तों आपको पैन कार्ड प्रोवाइड करना है। इसके बाद दोस्तों प्रूफ ऑफ एड्रेस वाले सेक्शन में आना है। यहाँ पे आपके पास Aadhaar card, voter card, driving licence, passport, चारों में से चाहे जो भी डेटा है आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों प्रूफ ऑफ एड्रेस का यहाँ पे मांगा जाता है। दोस्तों यहाँ पे आप अपने बिजनेस का जो भी आपका एड्रेस होगा दोस्तों उसे भी यहाँ पे अपलोड कर देना। इसके बाद दोस्तों अदर अदर डॉक्यूमेंट्स में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आईआईबीएफ सर्टिफिकेट या फिर आप यहाँ पे आपको पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट दिया यहाँ पे अपलोड करना होता है और यहाँ पे एजुकेशनल सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अदर अदर डिटेल में देख सकते हैं यहाँ पे आपको अपना बैंक डिटेल भी देना पड़ता है और साथ साथ में आपका जहाँ पर भी शॉप है या यानी कि आपकी जो दुकान है वहाँ का लोकेशन सहित आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है। तो चलिए दोस्तों अब registration का प्रोसेस हम पूरा करके आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से registration किया जाना है और किन किन स्टेप्स को फॉलो करना है। Registration के लिए दोस्तों राइट साइड में टॉप पर आपको registration का एक बटन देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर जब आप क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे नीचे चार ऑप्शंस ओपन होके आ जाता है, new registration, know your registration status, continue registration और हाउ टू रजिस्टर्ड का बटन देखने को मिल जाता है। दोस्तों अब हम न्यू registration वाले बटन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें इजीली स्क्रॉल डाउन करना होगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे टॉप पे आप देख सकते हैं रेड कलर का एक नोटिफिकेशन लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पे जो भी पेमेंट डिडक्ट होगा ऑनलाइन ही होगा। दोस्तों आपको कैश यानी कि आपको कोई अदर पर्सन कॉल करके मतलब बोलता है कि सहज में आईडी के लिए कुछ पैसे पे करने हैं, दोस्तों आपको एक रुपया किसी को देने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो भी पेमेंट होगा इसी वेबसाइट से ऑनलाइन ही डिडक्ट कर लिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों अब अब मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाने वाला दोस्तों, बिना स्किप के वीडियो को कंटिन्यूअसली देखते रहें। दोस्तों अब आपको इजीली स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको पेज के एकदम सबसे बॉटम वाले पार्ट में आ जाना है। जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे जो भी सर्विसेज आप एक्टिवेट करना चाहते हैं आपको वहाँ पे सब टिक आउट करना होगा। दोस्तों यहाँ पे आपको कैटेगरी सिलेक्ट करना है। सहज मित्र अगर दोस्तों रिटेलर आईडी चाहते हैं सहज मित्र, नहीं तो अगर आपको distributor id है तो दोस्तों यहाँ पे उसका भी ऑप्शन नीचे देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये सब ऑप्शनल है दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि आपको इसको फिलअप करना है। दोस्तों अब आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी प्रोवाइड कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, इसके बाद ईमेल आईडी भी देना है और यहाँ पे दोस्तों व्हाट्सअप नंबर भी यहाँ पे दे सकते हैं। दोस्तों ये प्रोसेस हो जाने के बाद आपको यहाँ पे अपना नाम सिलेक्ट करना होगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना जो कैटेगरी रखना है दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो भी कैटेगरी चाहते हैं वहाँ पे रख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं एसएचजी रखने वाला हूँ। इसके बाद दोस्तों आपके कंपनी का जो भी नाम है यानी कि आपके बिजनेस का जो भी नाम है, दुकान का नाम जो भी है यहाँ पे प्रोवाइड कर देना है। उसके बाद इनकॉर्पोरेशन डेट प्रोवाइड करना है। इसके बाद दोस्तों फोर्थ स्टेप में यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड अपलोड करना है और यहाँ पे मैनुअली अपना पैन कार्ड टाइप भी करना है। इसके बाद दोस्तों लास्ट स्टेप में आपको अपना नाम, first name, middle name, last name provide करना है और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसी प्रकार से दोस्तों आपको आगे का सारा फॉर्मेट, फॉर्म, डॉक्यूमेंट सब कुछ अपलोड कर देना है। इसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का ओटीपी वेरिफिकेशन मांगा जाएगा, आपको सक्सेसफुली इसे सबमिट कर देना है। फिर लास्ट में आपको कुछ इस प्रकार का कंप्लीट फॉर्म देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर मेरा registration प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों आपने वहाँ पे जो भी ईमेल आईडी प्रोवाइड किया था वहाँ पर आपको आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। दोस्तों आपका लॉगिन आईडी सक्सेसफुली होने लगेगा और यहाँ पे आप पेमेंट ऐड करके बाकी का प्रोसेस यानी कि आयजात निवास और अदर कार्यों को आप यहाँ पे पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको कुछ दिन का वेट करना होता है, कुछ दिन में आप यहाँ सहज की टीम की तरफ से आपको यूज़र आईडी पासवर्ड दे दिया जाता है। दोस्तों यही सब स्टेप्स है, बेसिक स्टेप्स है जो कि सहज में आप ईजी तरीके से registration करके घर बैठे दोस्तों आप सीएससी के ऑपरेटर बन सकते हैं, सीएससी अधिकारी बन सकते हैं और इजीली महीने का बीस हज़ार से पचास हज़ार रुपये तक इजीली अर्न कर सकते हैं। दोस्तों इस वेबसाइट का मैं दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप डायरेक्टली वेबसाइट पर विजिट भी कर पाएंगे। दोस्तों इसके साथ साथ दोस्तों मैं वहां पर कुछ मैनुअली इन्फॉर्मेशन टाइप कर दूंगा जहां पर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए जो भी इन्फॉर्मेशन मैं वहाँ पे दूंगा आपको प्रॉपर तरीके से रीड करना है, उसके बाद ही फॉर्म को अप्लाई करना है। दोस्तों आपके ईमेल पे जो यूज़र आईडी पासवर्ड मिला है या फिर आप मोबाइल नंबर की मदद से डायरेक्टली सहज के डैशबोर्ड में लॉगिन हो सकते हैं। तो दोस्तों आपको यह जो आपको मेल पे जो भी यूज़र आईडी पासवर्ड दिया गया दिया गया होगा दोस्तों, उसे आपको सही तरीके से सेव करके रख लेना है, उसका प्रिंट कॉपी भी करके रख लेना है। दोस्तों यदि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।